Welcome to my channel. तो आज की हमारी मूवी है Malena. ये कहानी एक 12 साल के बच्चे रेनेटो और एक 30 साल की औरत Malena की है, जहां हम देखते हैं कि उस लौंडे को इस आंटी से प्यार हो जाता है और साथ ही साथ हमें ये दिखाया जाता है कि कैसे एक खूबसूरत औरत के लिए इस पापी दुनिया में अकेला रहना कितना मुश्किल है, जहां पर हर मर्द उस औरत को अपने बिस्तर पे देखना चाहता है। तो मूवी स्टार्ट होती है इटली के शहर से, जहां पर Malena नाम की एक बेहद खूबसूरत औरत रहती थी और हमें दिखाया जाता है कि एक तेरह साल का लौंडा रेनेटो, जिसको उसके बाप ने आज एक साइकिल गिफ्ट की है, वो उस साइकिल को लेके अपने दोस्तों को दिखाने जाता है और जब वो वहां पहुंचता है तभी उसके दोस्त लाइन लगाकर खड़े हो जाते हैं, क्योंकि कुछ ही देर में Malena वहां से गुजरने वाली थी और तभी रेनेटो पहली बार Malena के दर्शन करता है। Malena इतनी खूबसूरत थी कि उसको देखते ही रेनेटो को उससे प्यार हो जाता है और जब Malena निकल जाती है वहां से, तभी वो सभी लड़के साइकिल लेके Malena से आगे चले जाते हैं ताकि एक बार फिर वो उसके दर्शन कर सकें। Malena के फादर एक टीचर थे जिस स्कूल में रेनेटो भी पढ़ता था और जब से Malena के दर्शन रेनेटो को हुए हैं, रेनेटो उसके सोच में खो गया है और दिन रात सोते जागते उसको बस Malena ही दिखाई देती थी। रेनेटो Malena के प्यार में इतना पागल हो गया है कि वो स्कूल बंक करके Malena के घर के सामने जाकर बैठ जाता है और तभी Malena दरवाजा खोल के बाहर आती है और वो रेनेटो को अपने पास बुलाती है। रेनेटो उसके पास जाता है तो Malena उसको पैसे देती है, तभी वो गिर जाते हैं और Malena उसको अपनी टांगे दिखाती है और हम देखते हैं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ था, ये रेनेटो भोसड़ी वाला दिन में सपने देख रहा है। अब ये लौंडा Malena को पटाने के लिए अपना पूरा मेकओवर करता है और अपने बाप की पैंट को छोटी करवा के पहनता है और उसके बाप को जब ये पता चलता है वो उसको जम के पेलता है। लेकिन रेनेटो बेचारा Malena के प्यार में पागल हो चुका है, वो उसको देखने के लिए रात को ही उसके घर चला जाता है क्योंकि Malena अपने घर पे अकेली रहती थी और उसका पति सेना में था और दो साल से वो घर नहीं आया था। और पूरे शहर में ये अफवाह उड़ रखी थी कि Malena का पूरे मोहल्ले के साथ चक्कर चल रहा है। रेनेटो को जब ये बात पता चलती है तो वो इसकी इन्वेस्टिगेशन करता है और Malena की सारी जानकारी निकालता है और रात में बेचारा अकेला होकर Malena के बारे में सोचता है और अपनी हाथ गाड़ी चलाता है। Malena जब भी अपने घर से बाहर निकलती थी तो पूरे मोहल्ले के लौंडे उसको देखते थे और उसके साथ घपाघप करना चाहते थे और अपना रेनेटो भी उसी में शामिल था। बेचारी Malena वो ये सब देखती थी और समझती थी और इन भूखे दरिंदों से बचकर रहती थी। वो हमेशा अपने बाप के घर जाती थी और उनकी देखभाल करती थी। और फिर एक दिन खबर आती है कि मलीना का पति जंग में शहीद हो गया है। ये बात सुन के मलीना पूरी तरीके से टूट जाती थी और वो अब अपने फादर के घर पे जाकर रहने लगी। बेचारा रेनेटो वो उसके इस गम में शामिल नहीं हो पा रहा था। एक दिन किसी ने मलीना के फादर को एक चिट्ठी भेजी होती है और उसमें लिखा होता है कि मलीना के गैर मर्दों के साथ शारीरिक संबंध है, जिससे उसके बाप को बहुत बुरा लगता है और वो उसको अपने घर से बाहर निकाल देता है। अब मलीना बेचारी अपने पुराने घर में जाके अकेले रहने लगती है और रेनेटो फिर से उसकी जासूसी करता है। और एक दिन रेनेटो ये देखता है कि मलीना से एक आर्मी ऑफिसर मिलने आया है और वो उसके साथ घपाघप करता है। और जब वो वापस जाने लगता है तभी एक डॉक्टर आता है और वो भी उसको बताता है कि मलीना मेरी गर्लफ्रेंड है। फिर दोनों आपस में मारपीट कर लेते हैं और वहाँ पुलिस आ जाती है। ये मामला कोर्ट में चला जाता है और वहाँ पर जज मलीना से कहता है कि तुम्हारा एक शादीशुदा मर्द के साथ अफेयर चल रहा है, जिसके वजह से तुम्हें जेल भी हो सकती है। फिर मलीना वो केस जीत तो जाती है, लेकिन उसके लिए उसको अपने वकील के साथ सोना पड़ता है। ये सब बेचारा रेनेटो अपनी आंखों से देखता है और उसका दिल टूट जाता है और साथ ही साथ उसके पैर की हड्डी भी टूट जाती है क्योंकि वो पेड़ से गिर जाता है। लेकिन फिर भी उसका प्यार मलीना के लिए खत्म ही नहीं होता है। अब पूरे टाउन के लोग डेली मलीना के ऊपर गंदे कमेंट करते हैं और उसके साथ घपाघप करने की बात करते हैं। बेचारी मलीना कुछ कर नहीं पाती। तभी उस देश में अटैक हो जाता है और मलीना के बाप की डेथ हो जाती है। अब बेचारी मलीना पूरी तरीके से अकेली हो जाती है। और जैसा कि हम सबको पता है कि अकेली लड़की खुली तिजोरी की तरह होती है, जिसको हर कोई लूटना चाहता है। अब बेचारी मलीना के पास खाने तक के पैसे नहीं थे तो वो भी हार मान जाती है और वो एक सेक्स वर्कर बन जाती है, जिसको सेक्स वर्कर के रूप में देख के पूरा टाउन खुश हो गया था, क्योंकि अब वो उसके साथ हर कुछ कर सकते थे जो वो चाहते थे। रेनेटो देखता है कि एक आर्मी वाला मलीना को खाना देने के बहाने घर में जाता है और उसके साथ घपाघप करता है और बेचारी मलीना उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं होता तो वो उसको ये सब करने देती है। ये सब देख के रेनेटो भी रोने लगता है और वो इतना दुखी हो जाता है कि उसकी तबीयत भी खराब हो जाती है। उसकी हालत को देखकर उसके घर वाले सोचते हैं कि इस पे कोई भूत प्रेत का साया है और सारे झाड़ फूक उस पे करवाते हैं। लेकिन उसका बाप जानता है कि रेनेटो अब जवान हो गया है और उसको लड़की चाहिए, इसलिए वो उसको लेके कोठे पे जाता है, जहां पर रेनेटो पहली बार सेक्स करता है। अब मलीना जो कि एक सेक्स वर्कर बन गई है, तो पूरे टाउन के मर्द उसी के पास जाते थे, जिसकी वजह से उनकी बीवियां मलीना के ऊपर गुस्सा हो जाती हैं और मलीना को मार के टाउन से बाहर निकाल देते हैं। ये सब देख के रेनेटो को बहुत दुख होता है, लेकिन वो उसमें कुछ कर भी नहीं सकता।
Malena तो वो टाउन छोड़ के चली जाती है, लेकिन कुछ दिनों बाद हम देखते हैं कि मलीना का पति जो कि मरा नहीं होता है वो वापस आ जाता है और जब वो अपने घर जाता है तो देखता है उसके घर पे गांव वालों ने कब्जा कर लिया है और लोग उसे बताते हैं कि तुम्हारी बीवी अब एक सेक्स वर्कर बन गई है। ये बात सुन के उसके पति को बहुत बुरा लगता है, लेकिन रेनेटो एक लेटर उसको देता है जिसमें लिखा होता है कि ये सब साले जो बोल रहे हैं वो बिल्कुल झूठ है, तुम्हारी बीवी अभी भी तुमसे बहुत प्यार करती है और वो इस टाउन से बाहर चली गई है, वहाँ तुम्हारा इंतजार कर रही है। ये लेटर पढ़ के मलीना का पति वहाँ से निकल जाता है और मलीना को ढूंढने लगता है और जब मलीना उसको मिल जाती है वो उसको लेके टाउन में वापस आता है। अब सब लोगों का बिहेवियर मलीना के लिए बिल्कुल चेंज हो गया है, अब सब उससे अच्छे से बात करने लगे हैं। ये सब देख के रेनेटो को भी खुशी मिलती है और इसी के साथ हमारी ये मूवी भी ख़त्म हो जाती है। ये कहानी हमें ये सिखाती है कि एक औरत के लिए इस दुनिया में अकेला रहना किसी गुनाह से कम नहीं है, क्योंकि दुनिया में हर तरफ हवस के पुजारी बैठे हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मुझे आप सभी का सपोर्ट चाहिए। क्योंकि दोस्तों मेरी हालत मलीना से कम नहीं है और मैं उसकी तरीके खूबसूरत भी नहीं हूँ और मुझे कोई अठन्नी नहीं देने वाला, इसलिए मुझे आप सबका सपोर्ट चाहिए, तो प्लीज़ सपोर्ट मी।